अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। और आपकी दुआ से मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज एक नई वीडियो लेकर आपके लिए आई हूँ और आज की वीडियो में जो कि आज मैंने आपको जैसे पिछले कुछ व्लॉग्स में आपको बताती रही हूँ कि न्यू प्लांट लिए हैं, न्यू क्यारियाँ ली हैं और ये सब चीज़ें ली हैं, तो उसके हवाले से मैं आज आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पे सुबह सुबह आप मेरे जो है इन मेहमानों से मिल लीजिए। ये जी एक येलो कलर का है, एक वाइट कलर का है, माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत है। और उसके बाद जी आप मेरे प्लांट्स वगैरह से मिल लीजिए। ये जी मेरा गुलाब का फूल है और बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है, शायद आप लोगों को भी लग रहा हो। तो उसके बाद जी मेरा काम जो है वो स्टार्ट हुआ। मैंने जो है माली बुलाए थे और मेरी क्यारियाँ जो है वो आ गई थी और वो जो है नीचे वाले पोर्शन में ही पड़ी हुई थी। तो उसके बाद वो फिर लड़के आए तो फिर उन्हीं से फिर मैंने जो है मैंने बोला कि आप ये जो क्यारियाँ ऊपर ले जाएं और वहाँ पे जो है इनमें जो पौधे वगैरह वो लगाएं। तो यहाँ पे जी काम स्टार्ट हो चुका है और ये जो क्यारियाँ हैं जो आप देख रहे हैं ये मैं लेकर आई थी। ये बड़े साइज़ की क्यारियाँ हैं और ये वाली ये तीन ली थी मैंने। और ये जो है इनकी एक की जो प्राइस है वो मुझे एट फिफ्टी रुपीज़ की मिल गई थी। अब पता नहीं हमें मिली है क्योंकि हमारा जानने वाला था। वैसे जो दूसरा वाला एक वहाँ पे मतलब आदमी बैठा हुआ था जो क्यारियाँ वगैरह जो बेचने वाले थे, उसने हमें जो प्राइस है वो नाइन फिफ्टी बताई थी, लेकिन जो जिसने हमें दी थी वो हमारे जानने वाला था। अच्छा, इसके बाद जो ये लड़के हैं ये मट्टी वगैरह जो पहले की पड़ी थी वो डाल रहे थे, लेकिन वो कम पड़ गई थी। यहाँ पे मैंने उनके लिए पहले जो है पानी बनाया था और यहाँ पे मैंने उनको पानी बना के ये रूह अफ़ज़ा वगैरह दिया था। उसके बाद उन लोगों ने आ, कहा कि मिट्टी जो है वो कम पड़ गई। इस वाली क्यारी में बड़ी में मैंने जो है तमाम जो है वो फूल लगा दिए थे। अच्छा, वो जो लड़के हैं वो और मिट्टी लेने के लिए गए हुए थे, उनको मैंने पैसे दिए थे क्योंकि जो घर पे पहले मिट्टी थी जो पहले मंगवाई थी वो सिर्फ दो क्यारियों में आई थी, बाकी ये क्यारियाँ खाली पड़ी हुई हैं। तो इस तरह ये वाली जो थी इसमें मेरे गुलाब का पौधे लगे हुए तो मैंने निकलवा के इस वाली में लगवा दिए थे बड़ी वाली क्यारी में। और बाकी ये मेरे आ, बाकी पौधे रखे हुए थे बड़ी वाली क्यारी में। आ, मैंने उनको पूछा तो उनका था कि चार चार पौधे आ जाएंगे। ये गुलाब के चार जो पौधे थे वो एक क्यारी में लगे थे, चार ये एक क्यारी में लगे हैं और बाकी अभी पड़े हुए तो वो मिट्टी लेने गए हुए थे। तो फिर मैंने कहा चलें जितनी देर वो आते हैं तो फिर मैं जो है बाहर जो है देख लेती हूँ। तो अच्छा वो आ, मिट्टी और जो है वो लेकर आ गए थे लड़के। उसके बाद जो है फिर मैं उनके लिए चाय बना रही थी और अपने लिए भी फिर मैं नाश्ता बना रही थी क्योंकि सुबह पहले जो है वो हेल्पर आई थी उसके साथ काम वगैरह करवाया था तो फिर टाइम नहीं मिल सका और फिर ये लड़के आ गए थे तो फिर टाइम नहीं मिल सका था तो इस वजह से फिर मैंने इनके लिए जब चाय बनाई ग्यारह बजे का टाइम तो फिर साथ मैंने फिर अपना नाश्ता भी बना लिया था। इनको भी मैंने चाय दी थी, मैंने कहा आप लोग भी चाय आराम से पी लें और मैं भी नाश्ता वगैरह कर लेती हूँ, उसके बाद फिर आप लोग जो है वो काम स्टार्ट कीजिएगा। तो फिर उन्होंने चाय पी थी और मैंने फिर जो है आराम से बैठ के नाश्ता किया था। अच्छा उसके बाद फिर काम स्टार्ट हो गया था और ये देखें मिट्टी डालने के बाद उन्होंने क्यारियों में जो है पौधे वगैरह डाल दिए थे और जो पौधे थे उनकी कटिंग वगैरह भी की थी। अच्छा उसके बाद वो लोग तो चले गए थे और फिर आ, मैंने जो है सफाई वगैरह की थी, वो टेरेस से चले गए थे और जो एक्स्ट्रा गमले थे वो उन्होंने नहीं उठाए थे। तो यहाँ पे फिर मैंने, मुझे बहुत शदीद भूख लगी थी तो घर में जो है इस तरह चावल वगैरह बने थे, सब्ज़ी जो होती है मिक्स वेजिटेबल का पुलाव था और साथ जो है चिकन का सालन था और सैलड वगैरह था, था। तो मुझे इतना मज़ा आया क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा भूख लगी हुई थी। तो फिर दो ढाई घंटे मैंने यहाँ पे सफाई पे लगाए थे, वो तो काम करके चले गए थे। तो उनको मैंने बोला था कि एक्स्ट्रा जो गमले हैं वो छत पे छोड़ो, लेकिन उन्होंने ये बहाना करके चले गए कि हमने आगे जाना है तो हमारे पास टाइम नहीं, हम कल छोड़ देंगे। तो लेकिन फिर मेरी आदत है कि मैं जो है काम कंप्लीट करती हूँ। वो फिर गमले वगैरह मैंने खुद ही ऊपर जाके छोड़ आई थी और फिर काफ़ी डिटेल के साथ मैंने यहाँ पे सफाई की थी और सफाई करने के बाद ये फ़ाइनल लुक जो है वो थी कि यहाँ पे जितने भी पौधे वगैरह मैंने सेट किए थे वो उनके साथ लड़कों के साथ मिलके, तो वो फिर ये लुक आ रही थी। ये जी क्यारी है, इसमें गुलाब के फूल थे, साथ एक एक गमला था। इस क्यारी में भी चार पौधे लगाए हुए थे, एक ये वाला लगाया था, एक ये वाला और ये बाकी है, और इसमें ये एक दूसरा लगाया था, इसको पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे तो पौधों के नाम भी नहीं आते। इस वाली में भी ये छोटे छोटे लगाए थे। अब मैं ये लगा तो दिए थे, अब मैं इस इंतज़ार में हूँ कि कब ये पौधे ये बड़े होंगे और मेरी क्यारियाँ जो भरी भरी लगेगी। ये क्यारी मैंने यहाँ पे रख दी थी और बाकी ये इस तरह गमले मैंने रख दिए थे। अभी मेरा दिल है कि इनके ऊपर ग्रीन कपड़ा लगा के शेड वगैरह भी दूँ ताकि वो धूप से बच जाए। अच्छा उसके बाद जी ये शाम का टाइम है और मैं काफ़ी थक भी चुकी थी, लेकिन यहाँ पे मुझे थोड़ी सी शॉपिंग वगैरह करनी थी, तो अपने एरिया की एक मार्केट है वहाँ पे हम लोग आए थे। तो यहाँ पे मैं ये बच्चों के खिलौने वगैरह देख रही थी।
तो एक बेबी है छोटा सा बेबी बॉय है वो थ्री मंथ का। तो उसके लिए मेरा दिल था कोई ले लूँ टॉयज़ वगैरह और एक वो जो मेरी अपनी है, जो मैंने आपको दिखाई भी है एक बार पिछले व्लॉग में तो उसके लिए मैंने कहा था चलो उसके लिए तो मैं लेती रहती हूँ। और अच्छा वो भी मैं आपको बता दूँ, आप लोग पूछ रहे होंगे ये बच्चे कौन है, तो ये मेरे भाई हैं बड़े, उनके एक नवासी नवासा हैं, तो वो बच्चे फैमिली में पहले पहले हैं तो बहुत ज़्यादा वो हम लोगों को प्यारे हैं। अच्छा उसके बाद जी मैं यहाँ पे एक और यहाँ पे आई थी शॉप पे, मुझे चाहिए थी यहाँ पे एक बकेट चाहिए थी छोटे साइज़ की। मेरी जो किचन की थी वो टूट गई, किचन की सॉरी, जो मेरे पास पहले की पड़ी हुई थी, मतलब एक बड़ी थी एक छोटी थी, तो वो टूट गई थी, तो मुझे उसके लिए चाहिए थी। तो इस तरह इस शॉप पे जो है देख रही थी, मुझे यहाँ पे कुछ नहीं मिला। साथ इसके ये एक शॉप थी कपड़े वगैरह की। अच्छा ये वो इनके पास ये वो ड्रेसेस थे जो कि वो रेप्लिकाज नहीं होते, वो वाले ड्रेसेस थे। अच्छा रेप्लिका ड्रेसेस लेने से बेहतर है कि इंसान जो है वो डिज़ाइनर के ओरिजिनल ही ले ले। रेप्लिकाज की भी इतनी ज़्यादा प्राइस है। अच्छा जी पच्चीस सौ, तीन हज़ार, पैंतीस सौ, इतने में तो ब्रांड के अच्छे वाले, अच्छे ब्रांड के भी अच्छे से सूट मिल जाते हैं। तो इसलिए आप लोग इन चक्करों में ना आया करें, लेने हैं तो असली ब्रांड के लिया करें, नहीं तो मतलब ना इस तरह के ये रेप्लिकास ना लिया करें, मैं तो नहीं लेती। अच्छा यहाँ पे भी देखें जी मौसम काफ़ी खूबसूरत है, काफ़ी खुशगवार है। तो यहाँ पे हम लोग बैठे हुए थे, हम लोगों ने कुछ खाने के लिए ऑर्डर किया था, तो अभी वेट कर रहे थे क्योंकि खाना हमने यहाँ पे नहीं खाना था, हम पैक करवा के घर लेके जा रहे थे। तो इतने में यहाँ पे इन पम्फलेट वगैरह पड़े हुए थे, तो मैंने कहा चले वो भी आप लोगों को दिखा दूँ। अच्छा उसके बाद जी आ गए थे दोबारा से save mart. Save mart पे मैंने ऊपर जा रही थी, जो कि save mart के ऊपर वाली जो पोर्शन है वहाँ पे प्लास्टिक का सामान और बच्चों के खिलौने और इलेक्ट्रॉनिक का सामान, काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे हैं। तो मैं बकेट वगैरह जो है उसके लिए जा रही थी देखने के लिए। तो ये जी यहाँ पे पड़ी हुई थी डिफरेंट साइज़ की, तो ये वाली थी और ये वाली सात सौ कुछ रुपीज़ की बता रहे थे। तो अब मुझे समझ नहीं आती, ये साइज़ बड़ा था, मुझे इससे छोटी वाली चाहिए थी, लेकिन वो कहते इससे छोटी हमारे पास नहीं है, तो वो फिर मैंने छोड़ दी। फिर ये जी मुझे टॉयज़ ये वाले पसंद आ गए थे क्योंकि जो बच्चे की एज थी उस हिसाब से ये ठीक थे। और दूसरे ये मैंने कुछ एनिमल्स लिए थे क्योंकि वो छोटी बेबी जो है वो कार्टून्स वगैरह देखती है तो उसको बड़े अच्छे लगते हैं। उसके बाद हम जो नीचे वाले पोर्शन में आ गए थे, यहाँ पे जी लेना था शैम्पू, और शैम्पू जो है वो ट्रेसमी का जो है वो शैम्पू मैं यूज़ करती हूँ।
तो वो वाला मैं यहाँ पे देख रही थी तो ये वाला मैं यूज़ करती हूँ। तो ये वाला फिर मैंने बड़े साइज़ का ले लिया था। और इसके अलावा यहाँ पे और भी काफ़ी सारी चीज़ें देख रहे थे, फिर जो साथ साथ पसंद आ रही थी वो साथ साथ हम लोग रखते जा रहे थे। और साथ में वैसे ही मैं आप लोगों के लिए भी थोड़ी बहुत ही चीज़ें जो है वो दिखाने के लिए वीडियो वगैरह बना रही थी। अच्छा यहाँ पे जी गार्नियर के ये वाले दो शेड जो मुझे पसंद आए थे, मैंने कहा चले मैं ये वाला हेयर हेयर डाई यूज़ करूँ। पहले मैं यूज़ करती थी ये वाला, लेकिन अब मैंने दोबारा से इसको यूज़ करना मैंने सोचा कि इसको यूज़ करती हूँ। और यहाँ पे जी ये वाला मैंने लिया था लिप बाम और ये बहुत मुझे अच्छा लग रहा था, ये वाला फिर लिया था। और साथ साथ मैं आपको दिखाती भी जा रही थी। इस तरह फिर जो है काफ़ी सारी चीज़ें ली थी। यहाँ पे फिर देखा जी गार्नियर का, जब मैंने वो ट्यूब्स में ले ली तो फिर मैंने देखा कि जी गार्नियर के साथ साशे पैक में भी मिल रहा है। तो मैंने कहा चलें अब तो मैंने ट्यूब्स ले लिए तो नेक्स्ट टाइम अगर यूज़ करना हो तो फिर ले लूँगी। यहाँ पे जी मेरा आ गया फेवरेट सेक्शन और यहाँ पे जी किचन की जो चीज़ें होती हैं एसेसरीज़ वगैरह वो मैं देख रही थी। यहाँ वाली ये वाली जो मुझे बहुत अच्छी लग रही थी ग्लास स्टैंड जो होते हैं इस तरह उसके नीचे ट्रे लगा हुआ था कि अगर पानी भी ग्लास से गिरता है तो ट्रे में इकट्ठा होगा। तो फोर फिफ्टी रुपीज़ का ये ट्रे था। इसके अलावा एक ये वाला था ग्लास स्टैंड। तो इस तरह यहाँ पे डिफरेंट चीज़ें थी और यहाँ पे ज़्यादा ये प्लास्टिक का सामान था। अच्छा ये वाली जी एक जो है बास्केट कह सकते हैं या क्या कह सकते हैं इसको, ये थ्री सिक्सटी फाइव का था। ये आ, मतलब इस तरह का था जैसा वुड का नहीं बना होता उस तरह होता था। एक ये वाला ये मुझे बहुत पसंद आया था, स्पून्स वगैरह रखने के लिए ऊपर से एक कवर था। तो पहले मैंने सोचा ले लेती हूँ, फिर मैंने कहा नहीं अभी मैं पहले बाकी चीज़ें ले लूँ। फिर एक ये जी बास्केट का सेट था, इसकी प्राइस मैंने काफ़ी ढूंढी, मुझे नहीं मिली कि कितने का था। तो इस तरह आपको मैंने पहले भी save mart पे इस तरह की काफ़ी चीज़ें दिखाई और मैं अक्सर दिखाती भी और दिखाती भी रहूँगी, क्योंकि save mart पे जितनी चीज़ों की वैरायटी है वो आपको कहीं भी नहीं मिलेगी। मतलब save mart एक बहुत फेमस भी हो गया है और यहाँ पे वैरायटी भी बहुत है। उसके बाद जी ये वाला जो हेयर सीरम था, ये वाला मेरी भांजी बोली कि ये बहुत ज़्यादा अच्छा है, मैंने इसको नेट पे बहुत अच्छे रिव्यू देखे हैं, तो ये वो तो फिर करते करते मुझे कहती है ले लो, मैंने भी ले लिया, फिर उसने भी ले लिया। इस तरह फिर हम लोगों ने हेयर सीरम लिया था। अभी इसको यूज़ करूँगी तो फिर मैं आपको दिखाऊंगी इसकी जो रिज़ल्ट है वो कैसे हैं। बाकी ये जी हर्बल्स एरिया आ गया था और यहाँ पे तमाम हर्बल्स चीज़ें यहाँ से हम लोगों ने लेना था कैस्टर ऑयल, और वो ढूंढ रहे थे, एक मिला था हमें कैस्टर ऑयल, तो वो उसकी जो है वो बड़े साइज़ का था। तो उसके अलावा यहाँ पे फिर मैंने लिया था दिमागी ये करशी वालों का, क्योंकि मुझे ये चाहिए था क्योंकि मेरा जो ये यूट्यूब का काम है ये बहुत ज़्यादा जो है इस तरह का है, तो इसके लिए मुझे लगता है कि कमज़ोरी बहुत ज़्यादा होगी, तो मैं चलो इसको यूज़ करती हूँ। यहाँ पे जी कुछ चीज़ें लेके उनकी जो प्राइस वगैरह स्कैन कर रहे हैं, इनका स्कैनर ही ख़राब रहता है, हर वक्त इनका स्कैनर ख़राब रहता है, जब भी आओ तो कभी चल जाता है और कभी नहीं चलता, तो बड़ा मसला होता है। कुछ चीज़ों की प्राइजेस हमें पता ही नहीं चलती है और कुछ चीज़ों की प्राइजेस हमें जाके काउंटर पे पता चलती हैं क्योंकि इनका स्कैनर नहीं चलता, कुछ चलते हैं कुछ नहीं चलते। तो अब एक एक चीज़ उठा के तो वो काउंटर पे नहीं जा सकते कि ये कितने की है ये कितने की है। अच्छा, वहाँ से हम लोग आ गए थे। जब हम घर आए थोड़ी देर हम बैठे तो साथ ही जी पता चला मेहमान आ गए हैं। तो फिर उन मेहमानों के लिए यहाँ पे जी जो है रिफ़्रेशमेंट जो होती है चाय वगैरह के साथ जो चीज़ें, वो फिर यहाँ पे मैं किचन में आ गई थी, फिर उनके लिए चाय वगैरह बना रही थी और उसके बाद चाय उनको पिलाई, फिर उनके साथ गपशप लगाई, बैठे रहे काफ़ी टाइम। तो फिर उसके बाद फिर मैंने अभी खाना भी नहीं खाया था क्योंकि मेहमान आ गए थे, तो फिर चाय वगैरह चली और फिर चाय वगैरह ही पी ली थी। तो यहाँ पे जी ये समोसे हैं। अच्छा, कबाब जो आपने देखे वो तो मैंने ख़ुद बनाए थी, ये समोसे जो थे ये बाज़ार से लिए थे, साथ चाय भी रखी हुई थी। अच्छा, जब मेहमान चले गए तो उसके बाद फिर मैंने अपनी जो जो शॉपिंग की थी वो सारी मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। ये ये वो वाले टॉयज़ हैं जो कि लिए थे और ये 500 का लिया था और ये थ्री हंड्रेड समथिंग का था। और उसके अलावा यहाँ पे जी मैंने दिमागी ली थी, ये भी फाइव हंड्रेड के सिक्स हंड्रेड थी। कैस्टर ऑयल लिया था और उसके बाद ये जो है सीरम था, हेयर सीरम था वो लिया और लिप बाम ली। और ये चीज़ें मैंने वहाँ पे भी जो है save mart में भी साथ साथ लेती रही हूँ तो आपको दिखाती रही हूँ। मैंने कहा चलें घर आके फिर आपको दिखा दूँ कि ये ये जो सारी जो मैंने grocery की थी ये तमाम वो चीज़ें हैं। इसके अलावा ये लिया था।
बाकी ये सारा सामान लिया था, जैसे टॉफ़ीज़ ली थी, लेज़ लिए थे, इसके अलावा मतलब कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ली थी। तो ये सारा चॉकलेट्स वगैरह थोड़ी बहुत ही जो खाने पीने की थोड़ा सा सामान होता है साथ ही लिया था। कोल्ड ड्रिंक ली थी, कोल्ड ड्रिंक में मैंने लिया था बिग एप्पल। अच्छा, आजकल जी आए हुआ स्प्राइट जो है लेमन मिंट का, ये बहुत ही टेस्टी है। मैं कहीं अभी आपको दिखा दूँ अगर आप लोगों ने देखा होगा। आजकल ये बहुत ज़्यादा मतलब हमारे घर में आ रहा है, बच्चे बहुत ज़्यादा खुशी से पीते हैं। उसके अलावा जी यहाँ पे ये लिया था एक बॉटल जो कि मैंने अपने पौधों में पानी डालने के लिए, जिसके साथ शॉवर लगा हुआ है। एक ये बकेट ली थी जो मैंने आपको बताया था इस साइज़ की, फिर मैंने ली थी। तो बस यही थी आज की मेरी वीडियो, उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। तो नेक्स्ट टाइम फिर मिलते हैं, दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।